हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं the Winning Edge का डिफेंस चैनल। इस पर पाते हैं आप RMC, military school, Sainik school, Navodaya Vidyalaya और जीवन से जुड़ी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी, बच्चों के करियर्स के संबंध में बहुत सारे हमारे वीडियोज़ हैं। ज़्यादातर वीडियोज़ मैंने ही बनाए। इसके अलावा हमारे चैनल पर आपको Sainik School आरएमसी का सारा कोर्स भी मिलता है। आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर जाके कोर्स बिल्कुल व्यवस्थित तौर पर खरीद सकते हैं, लेकिन अगर आपको चैप्टर्स पता है, सिलेबस पता है, तो आपको ज़ीरो पैसे खर्च करने और आप केवल यूट्यूब चैनल पर ही कोर्स करके आप ये एग्ज़ाम पास कर सकते हैं अगर आप में लगन है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि तीन बच्चे ऐसे हैं, एक क्लास नाइन्थ में ज्वाइन कर चुका है, दो क्लास सिक्स में जा चुके हैं, उन्होंने केवल यूट्यूब पर हमारे चैनल को फॉलो किया और कोर्स किया। अब मोबाइल एप्लीकेशन पर 300 से लेकर 2000 रुपये तक के अलग अलग तीन साल का कोर्स 2000 रुपये का आज की डेट, आज लास्ट डेट है, कल उसका प्राइस रिवाइज हो जाएगा। तो ऐसे करके ऑप्शंस भी आपके पास अवेलेबल हैं। ये सभी ऑप्शंस आप जानना चाहते हैं कि कैसे हम अपने बच्चे को तैयारी करा सकते हैं, तो ये एक नंबर है, मैजिकल नंबर, और इसको आपने जादुई की शक्तियों का उपयोग करना है, प्रयोग करना है, लेकिन केवल व्हाट्सएप करना है। इस पर आप कॉल मत कीजिए। 500 से भी ज़्यादा मिस्ड कॉल हैं 10 दिन के अंदर। वो मुझे भी कई बार दुख होता है, मैं इतनी बारी हर वीडियो में बता दूँ, प्लीज़ don't call, आप केवल व्हाट्सएप करें। व्हाट्सएप का है 24 से 48 आवर्स में अंदर, दो दिन के अंदर आपके व्हाट्सएप मैसेज का कोई ना कोई जवाब पक्का आएगा, ये गारंटीड है। और आपकी कोई समस्या है, व्हाट्सएप नहीं करना चाहते, आप इस वीडियो के कमेंट में लिखें कि आप इस चीज़ पर वीडियो बनाइए, हम उस उस टॉपिक पर पक्का रिसर्च करके वीडियो बनाएंगे। इस वीडियो का बहुत छोटा वीडियो है, मैं बताना चाहता हूं कि अगर Sainik School या राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल में आप अपने बच्चे को भेजना चाहते हैं तो उसके लिए क्या-क्या चीज़ें आपके लिए जान लेना ज़रूरी है। अब इसमें हम UP Sainik School भी शामिल कर लेते हैं, New Sainik School भी शामिल कर लेते हैं, ताकि आपको सारी जो जानकारी है पूरा प्लेटर एक ही प्लेटर पर मिल जाए। तो हम यहां पर लिख लेते हैं <clears throat> Sainik school, new Sainik school, उसके बाद लिख लेते हैं UP Sainik School, उसके बाद लिख लेते हैं राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल। हमारे देश में 33 सैनिक स्कूल्स हैं। अभी आज की डेट में जो 2024 सेशन है उसमें 42 न्यू सैनिक स्कूल्स हैं। UPSS पहले लखनऊ में होता था, 2024 से UPSS की भी दो ब्रांचेस हो गई, एक लखनऊ में एक गोरखपुर में। इसमें देखने वाला बात क्या है, ये केवल यूपी के निवासियों के लिए है, ये ऑल इंडिया है। Rashtriya military school all India, Sainik school all India, new Sainik school all India है, और राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल केवल पांच हैं।
ये जो है एमओडी के अंदर आते हैं डायरेक्टली, ये जो है प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप और ये यूपी स्टेट गवर्नमेंट के अंदर कार्रवाई करते हैं UP Sainik school. एमओडी से उनका सीधा संबंध नहीं है, लेकिन आर्मी के ऑफिसर्स हैं जो उसके प्रिंसिपल हैं, उसके एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हैं, उसके जो रजिस्ट्रार हैं, वो आर्म फोर्सेस से लिए जाते हैं और बहुत अच्छा इनका over a period of time reputation बना है। इनका जो सिलेक्शन है उसके लिए एग्जाम को बोलते हैं A I S S double E, all India Sainik school entrance exam. इसके लिए UPSS की परीक्षा होती है, उसका नाम भी है कोई, इस समय मुझे याद नहीं है, और इसके लिए बोलते हैं कॉमन एंट्रेंस टेस्ट या combined entrance test CET RMS के लिए। अब sainik school में सिक्स एंड नाइन्थ में बच्चों को लिया जाता है और गर्ल्स को केवल सिक्स में लिया जाता है। NSS में केवल सिक्स में बच्चों को लिया जाता है, बॉयज एंड गर्ल्स शामिल। UP Sainik school में लखनऊ में सिक्स एंड नाइन्थ में बच्चों को लिया जाता है, लेकिन गर्ल्स को केवल नाइन्थ में लिया जाता है। और जो गोरखपुर ब्रांच है उसमें 2024 से गर्ल्स एंड बॉयज दोनों को ही सिक्स में लिया जाएगा, नाइन्थ में लिया जाएगा। और RMS है, इसमें बिल्कुल sainik school की तरह है, जिसमें गर्ल्स को <clears throat> six में लिया जाता है एंड बॉयज़ को सिक्स और नाइन दोनों में लिया जाता है। वैकेंसीज नाइन्थ की बहुत कम है, वैकेंसीज गर्ल्स की काफ़ी कम है। इसके बारे में हमने अलग अलग वीडियोस बनाए, लेकिन इस वीडियो का उद्देश्य है सारे इनको <laughs> इकट्ठा कंपेयर करना। अब लोग कहते हैं सर सबसे अच्छा कौन है, सारे अच्छे हैं, लेकिन सारे sainik school एक सेम स्टैंडर्ड पर नहीं है। कुछ बहुत नए बने हैं, कई सैनिक स्कूल्स हैं जिनका अभी तक बच्चों ने एनडीए का एग्जाम दिया नहीं है क्योंकि 2019-2020 में ही बने हैं। और कई sainik school हैं जो नाइनटीन सिक्सटीज़ से बने, 63 में से चल रहे हैं, उनका तो बहुत पुरानी हिस्ट्री है, बहुत अच्छा उनका जो रेपुटेशन है, स्टैंडर्ड है, उनकी ड्रिल्स हैं, उनकी जो ट्रेडिशन है बहुत अच्छी हैं। अब एनडीए में सिलेक्शन के आधार पर हमने एक sainik school की मेरिट लिस्ट बनाई हुई है। यदि आप वो चाहते हैं, नंबर मैंने बताया हुआ है सेवन फोर वन सेवन सिक्स, यहाँ लिख देता हूँ five double six double three, इस पर मुझे आप व्हाट्सएप करेंगे, व्हाट्सएप ओनली, और हम वो लिस्ट आपके साथ शेयर करेंगे। New Sainik school पिछले साल तक 19 थे, 23 और सैंक्शन हो गए हैं, और ये ए I S S E के जरिए ही इनका वो होगा। ये होगा जनवरी के महीने में। कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आपको देखने में प्रॉब्लम ना हो। ये जनवरी में होगा, तो हम इस साल का ले रहे हैं तो अगले साल वाला जनवरी 24 में होगा। UPSS दिसंबर में होगा और ये भी दिसंबर में होगा, एक ही डेट को नहीं होंगे। तो ये आपने ध्यान रखना है कि इतने सारे एग्जाम्स आपका बच्चा दे सकता है अगर वो क्लास फिफ्थ में पढ़ रहा है। मेजर इंटेक इन सभी का सिक्स में होता है। गर्ल्स का मेजर इंटेक क्लास सिक्स में होता है, दो को छोड़ दिया जाए UP Sainik school का क्लास दोनों ब्रांचेस में, यहाँ तो गर्ल्स सिक्स में भी जा सकते हैं, नाइन्थ में भी जा सकते हैं, लेकिन लखनऊ ब्रांच में केवल नाइन्थ में जा सकते हैं। बाकी सब जगह गर्ल्स का जो इंटेक है वो क्लास सिक्स में होता है। इसमें मैं आरआईएमसी नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि आरआईएमसी का सिमिलर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है। अब क्या है जी, बच्चे का, चलिए हैं इसको ऐसे ही रहने देते हैं, <laughs> थोड़ा सा हो रहेगा। इसमें सिलेक्शन स्टेट वाइज है, New Sainik school में थोड़ा सा अंतर है, इसमें आप दो चॉइस भर सकते हैं, आप 40 परसेंट रूट ले सकते हैं और 60 परसेंट रूट ले सकते हैं। इसके बारे में यहाँ बातचीत नहीं करेंगे, आप और जानना चाहते हैं 40 परसेंट सिक्सटी परसेंट क्या है, उसके लिए एक अलग वीडियो है, वो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करेंगे, हम आपको वीडियो भेज देंगे। Sainik school तैंतीस हैं और इसमें देखा जाए तो जो होम स्टेट है उसमें 67 परसेंट वैकेंसीज हैं और आउटसाइड स्टेट में अदर वैकेंसीज हैं 33 परसेंट। और इसकी वैकेंसीज हैं S C, S T, O B C, N C L, defence और जनरल पांच कैटेगरीज में बटी हुई है। New Sainik school में रिजर्वेशन कई फॉलो कर रहे हैं, कई नहीं कर रहे हैं। They are not duty bound to follow the reservation pattern of Sainik school. लेकिन Sainik school में रिजर्वेशन इस प्रकार से पांच कैटेगरी में होम स्टेट और आउट स्टेट की कैटेगरी बनी हुई है। रिजर्वेशन के बारे में डिटेल्ड वीडियो आप और जानना चाहते हैं, पक्का हमसे संपर्क करें, हम आपको वीडियो शेयर करेंगे। अच्छी बात क्या है? अच्छी बात यह है कि अभी सभी सिक्स और नाइन्थ लिख दिया हमने। जनरली क्लास फिफ्थ का एनसीईआरटी का सिलेबस फॉलो किया जाता है और क्लास एट का एनसीईआरटी का सिलेबस फॉलो किया जाता है। सारे एग्जाम्स को अगर इकट्ठा आप पढ़ना शुरू करेंगे तो 85 से 90 परसेंट जो सिलेबस है सेम है, पेपर पैटर्न अलग है, पेपर में वेटेज अलग है। जैसे कि Sainik school का जो एग्जाम है उसमें 50 परसेंट वेटेज है मैथमेटिक्स है, लेकिन जो मिलिट्री स्कूल का एग्जाम है उसमें केवल 50 मार्क्स का ही मैथ्स का पेपर आता है, जबकि यहाँ क्लास सिक्स में डेढ़ सौ नंबर का और क्लास नाइन्थ में 200 नंबर मैथ्स को दिए गए। तो जबकि सिलेबस सेम है लेकिन पेपर का अटेम्प्ट करने के, उसके करने के तरीके में अंतर है। सिमिलरली UP Sainik school का और जो क्लास सिक्स और नाइन्थ का है उनका यूपी बोर्ड एंड <clears throat> जो सीबीएसई है उसके दोनों के सिलेबस पर आधारित पेपर आता है। पेपर टफ होते हैं। करना क्या है, कोई एक गाइड बुक ले लें। दोस्तों मेरा नाम है कर्नल अमरदीप, मेरी company the Winning Edge Defence Academy Dehradun में स्थित है और हम आरआईएमसी, Sainik school और मिलिट्री स्कूल के ऑफलाइन, ऑनलाइन और डिजिटल कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। यदि आप इन कोर्सेज की जानकारी पाना चाहते हैं तो seven four one seven six five double six double three पर मुझे व्हाट्सएप कीजिए। अच्छी बात यह बता रहा हूं कि <clears throat> मेरी गाइड बुक्स आने वाली हैं, बन गई हैं। अब हम इतने सारे काम कर रहे हैं, ये वीडियो भी बनाने हैं, आपके व्हाट्सएप के जवाब देने हैं, उसके बाद वो गाइड बुक की भी पूरी तैयारी करनी है। तो और अनदर मंथ में गाइड बुक्स आ जाएंगी, हमारी मोबाइल ऐप पर अवेलेबल होंगी, डाउनलोडेबल भी है, नॉन डाउनलोडेबल भी है और प्रिंटेड वाली भी आ जाएंगी। तो ये थोड़े समय पर आ जाएंगी। एक गाइड बुक है, दूसरा लगता है प्रीवियस ईयर्स पेपर, पुराने पूर्व प्रश्न पत्र, और तीसरा है मॉक टेस्ट सीरीज। ये तीन चार चीजें आपने कर लेनी है। हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है Winning Edge की, जो मोबाइल एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पर है, उसमें सारा ही सिलेबस आपको एक ही जगह पर मिल जाएगा।
क्लास सिक्स का जब आप करते हैं और वो फ्री है, उसके लिए आपको कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है। और थ्री नाइन्टी नाइन से लेकर नाइनटीन नाइन्टी नाइन रुपीज़ तक, ये नाइनटीन नाइन्टी नाइन रुपीज़ अभी अक्टूबर महीने तक है, इसकी कॉस्ट थोड़ी सी बढ़ जाएगी सौ दो सौ रुपये, लेकिन तीन साल के लिए आप एक कोर्स पा सकते हैं। वीडियो कोर्स है, रिकॉर्डेड कोर्स है, लेकिन इसके साथ पूरे तीन साल में आपको सारी अपग्रेड्स मिलती हैं। हमारी मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, उसके डिस्क्रिप्शन इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और seven four one seven six five double six double three हमारा नंबर जो स्क्रीन पर आ रहा है, आप हमसे संपर्क करें। मैंने इतना भर दिया है <laughs> क्योंकि मैं बताना चाहता हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा मेरे को जानकारी है। जानकारी ये सब सेकेंडरी जानकारी बोलते हैं, जो मैंने इधर उधर से जो इनके नोटिफिकेशन पढ़ता हूँ, प्लस पिछले चार साल से हम ये काम कर रहे हैं। इस समय साढ़े सात सौ आठ सौ बच्चे हमारे ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं, पचास साठ के करीब हमारे पास ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं। बहुत छोटा इंस्टीट्यूट है लेकिन ईमानदार इंस्टीट्यूट है। और ये जो जानकारी है ये इतनी क्लैरिटी के साथ अब मैं गारंटी देता हूँ कि मेरे को इसमें अभी काफ़ी एक्सपर्टीज हासिल हो गई है। मैं अपने आप को अभी पचास परसेंट से आगे ले गया हूँ। कई अभी भी पेरेंट्स के सवाल हैं रिजर्वेशन के बारे में, कैटेगरी के बारे में, कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में, जिनके बारे में सीधी जानकारी नहीं है, वो हम एडमिट करते हैं कि लर्निंग थोड़ा सा प्रोसेस स्लो हो गया, लेकिन जो बेसिक जानकारी है जो एक सिविलियन व्यक्ति के, मैं तो आर्मी में इतने साल सर्विस की है, तीस साल मैंने यूनिफॉर्म डाली है, पच्चीस साल एक्टिव सर्विस की है, चार साल ट्रेनिंग करी है। तो आप देखिए कि जब मैं कर्नल के पद पर रिटायर हुआ तब मुझे ये जीरो नॉलेज थी, जीरो, एक भी एग्जाम के बारे में मैं नहीं जानता था। लेकिन जो हमारा काम करने का तरीका है, एक बार डुबकी लगा ली फिर हम नीचे जो गहरे सबसे गहरे मोती है उसको लेके बाहर आते हैं। तो ये जानकारी हमने इस प्रकार, बोर्ड भरा हुआ भी अच्छा लग रहा है, थोड़ा लगेगा कि यहाँ पे ज्ञान की बातें की जा रही। अब पेरेंट्स के क्या डाउट होते हैं, <clears throat> मेरा बच्चा क्लास फर्स्ट में, यूकेजी में और क्लास फिफ्थ में। अब आप मानेंगे कि इनको अलग दवाई की जरूरत है, इनको अलग दवाई की जरूरत है, इनके पास समय कम है। तो क्लास फोर्थ सही समय है पेरेंट्स का डिसीजन लेने का, अपने बच्चे को धीरे धीरे वार्म अप करना आपने, एकदम से नहीं होगा, लेकिन धीरे धीरे अगर आप वार्म अप करेंगे तो फोर्थ और फिफ्थ दो साल का, अगर एक साल अपने आप पढ़िए, एक साल किसी भी इंस्टीट्यूट में जाइए। मैं ये नहीं कह रहा कि सारे वीडियो मैं अपने पास बच्चों को बुलाने के लिए कर रहा हूं, आपके आसपास और देश में बहुत सारे अच्छे इंस्टीट्यूट हैं, मैं उनको भी कॉम्प्लीमेंट करता हूँ, अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छा सिलेक्शन रेट है। थोड़ा सा रिसर्च कर लीजिए, थोड़ा सा फीडबैक ले लीजिए और अपने बच्चे के लिए अपना नज़दीक में कोई ऑफलाइन कराने के लिए, बहुत दूर दूर बच्चों को भेजना हम उसको वो नहीं करते। ऑनलाइन मेरी जो इंस्टीट्यूट की रेपुटेशन है, अभी मैं फर्स्ट कह देता हूँ अपने आप को ऑनलाइन इंस्टीट्यूट्स में, लेकिन ऑफलाइन वाले हैं, हमें थोड़ा सा और हॉस्टल वगैरह को और ड्रिल्स वगैरह को सेट करने में टाइम लगेगा, लेकिन कंटेंट वाइज हम बहुत आगे हैं। तो ये चॉइस आपने करना है। ऑफलाइन बहुत महंगा पड़ता है, हमारा जो ऑनलाइन है काफ़ी कॉस्टली है। कई लोग कहते हैं कि सर फीस ज़्यादा है, तो मैंने कहा अच्छा कंटेंट के लिए आईफोन है हम, तो थोड़े से पैसे खर्च करने पड़ेंगे, लेकिन इस सब से बचने के लिए हमारे जो डिजिटल रिकॉर्डेड कोर्सेज हैं वो बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली हैं। तो मैं चाहूँगा आप एक बारी एक्सप्लोर पक्का करें।
हमारे पास एक काउंसलिंग टीम है, बहुत अच्छे से गाइड करते हैं और वो काउंसलिंग टीम मेरे द्वारा हेड की जाती है। तो आप देखिए कि दिन रात, अब मैं देश की और समस्याओं के बारे में नहीं सोचता, केवल ये तीन चार जो एंट्रेंस एग्जाम है class fifth and ninth level के लिए, मेरे जैसे 53 ईयर ओल्ड व्यक्ति के लिए बहुत वापस जाना पड़ता है टाइम में, लेकिन मुझे बहुत आनंद आता है क्योंकि जब पेरेंट्स हमसे बात करते हैं, हमसे जुड़ते हैं, तो हमें लगता है कि हमारे इस कार्य को काफ़ी सफलता मिली है और बहुत सारे पेरेंट्स की जो समस्याएं हैं, जो उनके दिमाग में छोटे-छोटे शंकाएं होती हैं, हम उसका निवारण कर पाते हैं। तो यदि आपका बच्चा Sainik school, R I M C, military school, new Sainik school, UP Sainik school किसी की भी तैयारी कर रहा है, थोड़े दिन में हम नवोदय विद्यालय के लिए भी उसमें भी दखल हो जाएगा। तो हम एक अच्छा एस्टैब्लिशमेंट है और मैं चाहूँगा जब आप कर रहे हैं तो चारों पांचों एग्जाम की तैयारी इकट्ठा कराएं। जब आप एक बार पैसा खर्च कर रहे हैं तो sainik school और आरएमएस का हम तो दोनों की ही तैयारी इकट्ठी कराते हैं। अभी धीरे धीरे नवोदय को भी इसमें शामिल कर लेंगे, UP Sainik school को भी शामिल कर लेंगे, क्योंकि सिलेबस जैसे मैंने बताया 85 से 90 परसेंट तक सिलेबस सेम है। पेपर पैटर्न अलग है, वेटेज अलग है, लेकिन कॉन्सेप्ट सेम है। और जो क्लास फिफ्थ पर आधारित है, कई लोग पढ़े लिखे हैं, उनको मैं कहता हूं कि आप हमारी मोबाइल पर एक पेड कोर्स ले लीजिए और आप एज पेरेंट खुद पढ़ लीजिए और अपने बच्चे को खुद पढ़ा लीजिए। कोचिंग इंस्टीट्यूट मैं रन करता हूं, लेकिन मैं कोचिंग के सिद्धांत के खिलाफ हूं। तो ये पेरेंट्स के लिए, अब फिर मैं जब अगला मैं आपसे आपका अंगूठा मांगूंगा तो आप देंगे नहीं, तो अगर आप नहीं लाना चाहते हमारे पास में तो फिर आपको चार्ज लेना पड़ेगा। अदरवाइज कंपटीशन बहुत है, हमारे देश की जनसंख्या बहुत है, सीटों की संख्या कम है, रिजर्वेशन है, बहुत सारे चीज़ें हैं, समस्याएं जिनसे आपको जूझना पड़ेगा। तो ये एक फोकस्ड अप्रोच आपने ले लेनी है। तो क्लास थर्ड में बच्चा है, पेरेंट्स कोर्स करें, क्लास फोर्थ में बच्चा है, पेरेंट और बच्चे को मिलकर कराएं, और जब फिफ्थ में आ जाता है तो आप बच्चे को बोलें कि भाई अभी हमने आपको एक डेढ़ साल वार्म अप कर दिए, अभी आप तैयारी करें। इसके बारे में आपके बहुत सारे सवाल होंगे, एज रिलेटेड, ये रिलेटेड। दो चीज़ें Sainik school, new Sainik school के बारे में देख लीजिए, और आरएमएस का क्लास सिक्स में दस से बारह साल और क्लास नाइन में तेरह से पंद्रह साल, और ये एज देखी जाती है थर्टी फर्स्ट मार्च को, जिस साल एग्जाम होगा, जिस साल एडमिशन होगा। UP Sainik school का थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, वो मुझे ऑफ हैंड याद नहीं है, लेकिन आप मुझे दस दिन का समय देंगे, मैं UP Sainik school का बिल्कुल पोस्टमार्टम करके सारे जो एडमिशन प्रोसेस है आपके सामने एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, नंबर, ये कॉलिंग नंबर नहीं है, फिर से बता रहा हूं मैं, इस पे आपने केवल व्हाट्सएप करना है और इस पे बताना है कि हमारी ये समस्या है, हम पक्का उस समस्या का समाधान करेंगे। हमारा क्रैश कोर्स पहली नवंबर से शुरू होने वाला है। जब तक आप ये वीडियो देखेंगे पहली नवंबर आ चुका होगा, कोई बात नहीं, अगले एक दो दिन में भी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं, जो दिसंबर जनवरी में एग्जाम होने वाले उसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। आरआईएमसी की मॉक टेस्ट सीरीज सोलह नवंबर से शुरू होगी, sainik school की मॉक टेस्ट सीरीज जो है वो सोलह दिसंबर से शुरू होगी, और मोबाइल पर क्रैश कोर्स भी अवेलेबल है, मॉक टेस्ट भी अवेलेबल हैं, प्रश्न पत्र भी अवेलेबल हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। सबके लिए एक ही नंबर है जो आपकी सारी समस्याओं का समाधान करेगा, वो ये है, आप व्हाट्सएप करें, हमसे जुड़ें।
कॉल करने का, मैसेज करके मैसेज के जवाब देने के कोई चार्जेस नहीं है। आप जितने भी मोबाइल पर जो हमारी ऐप पर कोर्सेज हैं सबका एक सप्ताह का कंटेंट फ्री है, आप देखिए, पसंद आता तो लीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। अगर हमारी बातें आपको अच्छे लगती हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नहीं अच्छे लगते हैं तो एक बार ही इग्नोर करके चल जाइए, हमें बुरा नहीं लगेगा। लेकिन उन व्यक्तियों से मैं गुजारिश करना चाहता हूँ, अगर आपके आसपास ऐसा कोई व्यक्ति है जो इस प्रकार की जानकारी ढूंढ रहा है, उसे हमारा चैनल अवश्य रेफर करें। That is all in this video. Thank you, bye bye and जय हिंद।